नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कैसे दिखे हमेशा जवान आज के समय में हर वैक्ती सुन्दर और जवान दिखना चाहता है लेकिन उम्र के बढ़ने के साथ साथ शरीर और हमारे चेहरे पर कई बदलावाते हैं बढ़ती उम्र के साथ ही त्वचा अपना आकर्शन खोती जाती है ऐसे में जुर्यां बढ़ती हैं जो चेहरे आखों के आसपास और माथे पर दिखती हैं जुर्यां कई कारणों से हो सकती हैं जैसे खराब खान पान, कॉस्मेटिक उद्पादों का अधिक उपयोग, सुरज की रोशनी में जादा रहना आदी लेकिन कुछ घरिलू उपाय अपना कर आप इन जुर्यों को कम कर सकती हैं और जवान दिख सकती हैं जैसे खीरे और दही का पैक खीरे और दही का पैक परियोग मिलाकर आप एक आरकर्शक तवचा पा सकती हैं दो चम्मच घिसा हुआ खीरा और आधे चम्मच दही लेकर अच्छे से मिलाएं और चेहरे पर लगाएं 20 मिनट तक चेहरे पर रखकर दो दे रोजाना एक बार ये पैक लगाने से आपको एक महिने में ही असर दिखना शुरू हो जाएगा नारियल का दूद तवचा को नारियल के दूद से नमी प्राप्त होती है और इससे तवचा नरम और मुलायम बनी रहती है सबसे पहले नारियल को घिस ले और इससे दूद निकाल ले इस दूद को अपने चेहरे पर लगाएं और 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ कर चेहरा धो ले इससे आपके तवचा लंबे समय तक जुरियां रहित बनी रहेंगी ओली ओयल ओली ओयल चेहरे की मसाज के लिए सबसे उप्यूग तेल है इसमें विटामिल ए योंग ए की मात्रा होती है अगर जुरियों वाले अस्थान पर रोजाना ओली ओयल की मालिश करें तो इससे तवचा काफी आकरशक योंग मुलायम दिखेगी योंग जुरियां भी काफी कम हो जाएंगी बादाम रात को दूद में बादान भीगो कर रखें और सुबह उड़कर बादाम के छिलके उतार कर इसका पेश्ट बना ले इस पेश्ट को अपने चेहरे पर लगाएं इसे 20-30 मिनर तक लगा कर रखें योंग गुनगुने पाने से धो दें नीबू रोजाना नीबू के रस को अपने पूरे चेहरे पर लगाने से तवचा जुरियों से बची रहती है और चेहरा सापसुत्रा रहता है गुलाब जल फूलों के पराग और हल्दी का मिश्रन त्यार करके उसे चेहरे पर लगाएं इससे जुर्यां काबू में रहती हैं और डैड स्किन हटती है पपीता, पपीते को मसल कर उसे चेहरे पर गले पर लगाएं, इससे तवचा मुलायम रहती है और जुर्यों से छुटकारा मिलता है अंडे का सफेद भाग, अंडे के सफेद भाग में नारियल का तेल मिला कर लगाएं, इयोंग सूखने तक छोड़ दें, इससे आपकी तवचा जवान बनी रहेगी चेहरे की एक्सराइज, चेहरे से जुर्यां हटाने के लिए चेहरे का वयायाम करें, इसके लिए अपने मूँ से अंग्रेजी के अक्षर E और O बोलें, जिससे चेहरा एक बार फैलेगा और एक बार सिकुडेगा यह प्रकिरिया को पांच मिनट तक करें, इसके बाद होटो को ऐसे बनाएं जैसे सीटी बजा रहे हों, यह दोनों दिन में दस से पंदर मिनट तक करें इसी तरह और अधिक ब्यूटी और हेल्दी टिप्स के लिए सबिस्क्राइब करना ना भूले ।